कुदरत का करिश्मा और दुनिया की सबसे खतरनाक जगह, सबसे दुर्लभ जीवों का बसेरा। यहाँ पर जीने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। परिस्थिति हमेशा विपरीत रहती है। दुनिया की सबसे खूबसूरत और सबसे खतरनाक जगह ये Amazon है। Amazon दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है। इसका विस्तार दुनिया के सारे वर्षावनों से 2 गुना है। यहाँ पर दुनिया के 1/3 जीव पाए जाते हैं और इतने दुर्लभ प्राणी, पक्षी और सरीसृप रहते हैं जिसके बारे में हमने कभी सुना भी नहीं होगा। Amazon नदी से जुड़ा ये जंगल करीब 5.5 करोड़ साल
पहले अस्तित्व में आया। Amazon एक ग्रीक शब्द है जिसका मतलब होता है फीमेल वेरियर या यूं कहे कि लड़ाकू महिला।
ये जंगल 55 लाख वर्ग किलोमीटर के साथ 9 देशों में फैला हुआ है जो दक्षिण अमेरिका खंड में स्थित है। इस जंगल का करीब 60% हिस्सा brazil में पड़ता है, 12% peru में, 10% कोलंबिया में और बाकी बचे जंगल का विविध भाग कई अन्य देशों में बटा हुआ है। इस जंगल में 400 अरब से भी ज्यादा वृक्ष है और 17,000 से भी ज्यादा विविध प्रजातियां पाई जाती है।
आज पृथ्वी के वातावरण में पूरे 20% ऑक्सीजन Amazon के जंगल से मिलता है
और साथ ही यहाँ पर 400 से ज्यादा आदम जनजातियां रहती है जिनका हमारी बाहरी दुनिया के साथ कोई भी ताल्लुक नहीं है। एक अनुमान के मुताबिक यहाँ पर 40 लाख से ज्यादा लोग रहते हैं, लेकिन अभी तक स्पष्ट तौर पर उनकी गिनती नहीं हो पाई है।
मूल जंगल के लोग आज भी आदि पूर्वजों जैसा जीवन जी रहे हैं जो उनको हमारी इस दुनिया से अलग करता है। वो लोग विकसित तो नहीं है, लेकिन खुद अपने आप में एक बड़ी सभ्यता है और अपने जंगल में अपने नैसर्गिक जीवन के साथ खुश है।
Amazon के कई भाग तो इतने लंबे और घने वृक्षों से घिरे हुए हैं कि वहां तक सूरज की किरणें भी नहीं जा सकती और इन जगहों पर इतने जहरीले इंसेक्ट होते हैं कि जिसके एक दंश मात्र से इंसान मर जाए। Amazon के जंगल में बहुत ही दुर्लभ प्रजातियां, हजारों प्रकार की जड़ी बूटियां और अविश्वसनीय पेड़ है। ये जंगल पूरे दुनिया की मौसमी आबोहवाओं पर असर करता है। इस विशाल जंगल में इतनी सारी नैसर्गिक चीजें पाई जाती है कि उनको अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका और एशिया के बाजारों तक पहुंचाया जाता है।
विज्ञान के अनुसार Amazon की कई वनस्पतियों की स्पीसीज पिछले 50 लाख सालों से अपना अस्तित्व टिकाए हुए है। उनका ये भी दावा है कि अगर पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग ऐसे ही बढ़ता रहा तो सन 2100 के आसपास पृथ्वी का वातावरण बेहद गर्म हो जाएगा। लेकिन इस परिस्थिति में भी Amazon के ये पेड़ पौधे और वनस्पति अपना अस्तित्व बनाए रखेंगे।
Amazon के जंगलों में उसका दूसरा खजाना Amazon नदी है, जो एंडीज पर्वतमाला से निकलती है। ये नदी लंबाई में नाइल के बाद विश्व की दूसरे नंबर की नदी है, लेकिन पानी की क्वांटिटी के हिसाब से ये दुनिया की सबसे बड़ी नदी है, जिसका जलप्रपात किसी सागर से कम नहीं है। Amazon river में लगभग 100 से भी ज़्यादा सहायक नदियां आकर मिलती है। ये नदी का जलप्रपात कई जगह तो इतना है कि एक किनारे पर खड़े रहकर आप उसका दूसरा किनारा भी नहीं देख सकते। कुछ जगहों पर तो इस नदी के दो किनारे के बीच की चौड़ाई 140 किलोमीटर से भी ज़्यादा है। Amazon river में मछलियों की 3000 से भी ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती है। कई खतरनाक बड़े सांप और अजगर होते हैं और कई सारे दूसरे जीव भी पाए जाते हैं।
आपको ये जानकर हैरानी होगी कि brazil में Amazon नदी के भूगर्भ में लगभग 3 किलोमीटर अंडरग्राउंड में और एक नदी बहती है। आज मानव सभ्यता भले ही कितनी एडवांस हो, फिर भी वो हमारी पृथ्वी के ही कई ऐसे रिमोट एरिया है वहां पर आज तक नहीं पहुंच सकी। पृथ्वी के कुछ दरियाई भाग, कई सारी गुफाएं, कई पहाड़े और खाइयाँ और इस Amazon Jungle के कई भाग ऐसे हैं जहां तक आज भी हमारी नज़र नहीं पहुंच सकी है। इस गुत्थी को आप प्रकृति का एक करिश्मा भी कह सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप अगर नए हैं तो हमारे चैनल the knowledge को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको हेल्दी और नॉलेजेबल वीडियोस मिलते रहे। आपकी मंगल कामनाओं की आशा के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए खुश रहिए। Take care.